गाइस how you all, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Examwala247 के अंतर्गत। गाइस हमने स्टार्ट कर दिया Auditing और ये Auditing का फर्स्ट वीडियो होने वाला है, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो बने रहिए हमारे साथ। देखो, Auditing जो है लैटिन भाषा के ऑडिरे से बना है, जिसका मतलब है सुनना। अंकेक्षण का जन्म यूनान में हुआ है, है ना। 1913 में भारत में कंपनी एक्ट के द्वारा Auditing को कंपलसरी बनाया गया। किस एक्ट के द्वारा? 1913 Auditing एक्ट के द्वारा कंपलसरी हुई Auditing, अंकेक्षण। भारत में वित्तीय अंकेक्षण सीए करता है, फाइनेंशियल ऑडिट, है ना, जिसके लिए 1 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को आईसीएआई की स्थापना की गई, Indian chartered account, institute of chartered account accountants of India, ठीक है। फिर लागत अंक-, अंकेक्षण कॉस्ट अकाउंटेंट करता है, जिसके लिए उन्नीस सौ उनसठ में, अ, आईसीडब्ल्यूए की स्थापना की गई, ठीक है। तो सीए वाले की स्थापना, आईसीए की स्थापना कब हुई? 1 जुलाई उन्नीस सौ उनचास को, और इसकी कब हुई? उन्नीस सौ उनसठ में। गवर्नमेंट क्षेत्र का अंकेक्षण सीएजी करता है, इसकी स्थापना अठारह सौ अट्ठावन में हुई। कब हुई? अठारह सौ अट्ठावन में। फिर डेफिनेशन क्या है? Auditing ऐसा कार्य है जो अकाउंटिंग पूरी होने के बाद प्रारंभ होता है। अकाउंटिंग तो मतलब है कि किसी चीज़ को लिख लेना, और जो लिखा है वो सही है या नहीं है उसकी जांच करना Auditing है, ठीक है। भारत में अंकेक्षण की परिभाषा एस दो सौ में दी गई है। किस में दी गई है? एस दो सौ में। तो हमारी ट्रिक है कि अंकेक्षण की परिभाषा दो सौ रुपये के नोट पर लिखी गई है। किस पे लिखी गई है? दो सौ रुपये के नोट पर लिखी हुई है। फिर अंकेक्षण किसी संस्था की वित्तीय सूचना की स्वतंत्र व निष्पक्ष जांच है किसी संस्था की, जिसका उद्देश्य ऑडिटर द्वारा संस्था की वित्तीय सूचना पर अपनी राय प्रकट करना है, है ना। तो ऑडिटर जितने भी होते हैं वो सूचना जो होती है उस पर अपनी राय प्रकट करते हैं। दी गई सूचनाएं संस्था की वित्तीय स्थिति का सत्य व उचित प्रदर्शन करती है या नहीं, जो सूचनाएं दी गई है वो संस्था की वित्तीय स्थिति का उचित प्रदर्शन करती है या नहीं, वो बताता है। फिर आगे वित्तीय सूचनाएं क्या है? तो वित्तीय सूचनाओं में आती है बैलेंस शीट, लाभ हानि खाता, रोकड़ प्रवाह विवरण, लेखांकन टिप्पणी, समतांश में परिवर्तन का विवरण आदि, है ना। ये वित्तीय सूचनाएं हैं। क्या क्या है? बैलेंस शीट है, लाभ हानि खाता है, रोकड़ प्रवाह विवरण है, लेखांकन टिप्पणी है, समतांश में परिवर्तन का विवरण, ये सब है। फिर अंकेक्षण की स्वतंत्रता। अंकेक्षक मानसिक रूप से स्वतंत्र होना चाहिए, निष्पक्ष होना चाहिए, तभी वो रिपोर्ट सही बना पाएगा, ठीक है। फिर Auditing के प्रकार कौन-कौन से होते हैं वो देखो। सबसे पहला है वैधानिक या अनिवार्य अंकेक्षण। तो वैधानिक यानी कानूनी, जो किसी कानून में अनिवार्य हो, है ना। जैसे कंपनी एक्ट में सभी कंपनियों के लिए Auditing अनिवार्य है, तो जो सीए करेगा ये अनिवार्य अंकेक्षण है। ऐच्छिक अंक-, अंकेक्षण जो किसी कानून में कंपलसरी नहीं हो, लेकिन व्यवसाय का जो मालिक है वो अपनी मर्जी से करवा रहा है, वो ऐच्छिक अंकेक्षण, ठीक है। फिर देखो Auditing के उद्देश्य, तो एस ए दो सौ, क्योंकि इसमें ही तो Auditing की परिभाषा थी, तो एस ए दो सौ के अनुसार Auditing के क्या उद्देश्य हैं। सबसे पहला प्राथमिक उद्देश्य, ऑडिटर द्वारा वित्तीय विवरणों पर राय देना।
किस पर? वित्तीय विवरणों पर राय देना, ये प्राथमिक उद्देश्य है। सेकंड उद्देश्य क्या है? छल, कपट, अशुद्धि, कमजोर क्षेत्र, स्वामी को सलाह, इनकी, इनका पता लगाना और उसको सलाह देना। Auditing का महत्व क्या है? छल कपट का पता लगाना, एरर्स ढूंढना, लॉ फॉलो करना, वीक एरिया पहचानना, बाहरी लोगों में विश्वास जगाना। क्या क्या है भैया? वीक एरिया पहचानना, लॉ फॉलो करना, एरर्स ढूंढना, छल कपट का पता लगाना, ये सब इसके महत्व है। फिर Auditing की सीमा क्या है, ये देखो। Auditing सिर्फ राय है, प्रमाणन नहीं है, है ना। Auditing क्या है? प्रमाणन नहीं है। फिर ऑडिटर सारे सब्जेक्ट का परफेक्शनिस्ट नहीं होता। ऑडिटर से भी एरर संभव हो सकती है। ऑडिटर की स्वतंत्रता व निष्पक्षता को प्रभावित किया जा सकता है। ऑडिटर्स गलतियां व कपट की ओनली सूचना देता है, उनको रोकता नहीं है। फिर जनरली ऑडिटर 100% दस्तावेज की जांच नहीं करता, 100% दस्तावेज की जांच नहीं करता वो, ठीक है। फिर है कपट के संबंध में ऑडिट, ऑडिटर के दायित्व। तो क्या दायित्व है कि कपट रोकने या पता लगाने का दायित्व मैनेजमेंट का है, पता लगाने का दायित्व उनका है। फ्रॉड के लिए ऑडिटर उत्तरदायी नहीं है, फ्रॉड के लिए उत्तरदायी नहीं है, लेकिन उसके कार्य में लापरवाही है तो वह दोषी है, है ना। उसके अगर कार्य में लापरवाही तो वो दोषी है। ऑडिटर से ये अपेक्षा की जाती है वह सभी चीज़ों को संदेह से देखे, उनका क्वेश्चन करे, उनकी जांच करे, ये जांच की जाती है, ये देखा जाता है, ठीक है। फिर है अंकेक्षण के प्रकार। तो सबसे पहले क्या है? वैधानिक अंकेक्षण या अनिवार्य अंकेक्षण। तो क्या है, जब किसी संस्था या व्यवसाय की Auditing किसी विधान या कानून में करवाना अनिवार्य हो जाए तो उसको बोलेंगे वैधानिक अंकेक्षण। तो अंकेक्षण का कार्य क्षेत्र 201 के अकॉर्डिंग कानून निर्धारित किया जाता है, जिससे कम नहीं कर सकते, है ना। मतलब क्या है, अंकेक्षण के कार्य क्षेत्र को कम नहीं कर सकते, जो जो पॉइंट्स हैं, जो जो जिस, जिस जिसकी जांच करनी है वो करनी है, उसको तुम कम नहीं कर सकते। अंकेक्षण के कार्य क्षेत्र को कम नहीं किया जा सकता, ठीक है। फिर देखो, निम्न संस्थाओं का अंकेक्षण जरूरी है। किन किन का है? कंपनी एक्ट 2013 के अधीन कंपनी का ज़रूरी है। सहकारी समिति एक्ट 1912 के अधीन कोऑपरेटिव सोसाइटी का ज़रूरी है। ट्रस्ट की Auditing ज़रूरी है। बैंकिंग एक्ट उन्नीस सौ उनचास के अधीन बैंक का ज़रूरी है। बीमा एक्ट 1938 के अकॉर्डिंग बीमा कंपनी का ज़रूरी है, ठीक है, ये ज़रूरी है। फिर वैधानिक ऑब्लिक अनिवार्य Auditing के प्रावधान। तो ये प्रावधान कंपनी एक्ट 2013 की धारा एक सौ उनचालीस से एक सौ अड़चास तक है। तो वैधानिक Auditing या उसके वैधानिक Auditing के प्रावधान कहाँ से कहाँ तक है? उनचालीस से एक सौ उनचालीस से एक सौ अड़चास तक। फिर है निजी या ऐच्छिक Auditing. तो जब किसी संस्था या संस्था प्रधान अपने मन से Auditing करवाए तो वो क्या है? निजी Auditing है, ऐच्छिक Auditing है, ठीक है। निजी अंकेक्षण में कार्य क्षेत्र एम्प्लॉयर डिसाइड करता है। कार्य क्षेत्र कौन डिसाइड करेगा? एम्प्लॉयर खुद करेगा। ऑडिटर अपनी रिपोर्ट एम्प्लॉयर को सौंपता है। ऑडिटर रिपोर्ट कहाँ किसको सौंपता है? एम्प्लॉयर को। एकल स्वामित्व, साझेदारी फर्म, एच यू एफ, स्कूल, ये सब क्या है? निजी, इनके निजी होते हैं, ठीक है। फिर सरकारी अंकेक्षण।
तो गवर्नमेंट विभाग, कार्यालय की Auditing जो राज्य केंद्र सरकार के अधीन आती हो, ये सब किसमें आएंगे? सरकारी अंकेक्षण कहलाएंगे, ठीक है। तो गवर्नमेंट कंपनी के अंकेक्षण संबंधी जो प्रावधान है वो कंपनी एक्ट 2013 में है। तो एक सौ उनचालीस पाँच इसमें क्या है? सरकारी कंपनी के रेगुलर अंकेक्षक की नियुक्ति, है ना, सरकारी कंपनी के रेगुलर अंकेक्षक की नियुक्ति। तो इसकी ट्रिक बनाई थी हमने डम्बल, है ना, तो इसकी ट्रिक बनाई थी हमने डम्बलर, डम्बलर ऐसे कुछ बनाई थी, ठीक है। तो डम्बलर, डम्बल, डम्बल बनाई थी, वो रेगुलर अंकेक्षक की नियुक्ति की जाएगी। तो एक सौ उनचालीस सात कंपनी के फर्स्ट अंकेक्षक की नियुक्ति की जाएगी, है ना, कंपनी के फर्स्ट अंकेक्षक की नियुक्ति। तो इसमें कंपनी के फर्स्ट अंकेक्षक की नियुक्ति इसमें क्या है, इसमें है, इसका आगे देखेंगे अपन, ठीक है। फिर सरकारी कंपनी का पूरक अंकेक्षण सीएजी करेगा, ये किसमें करेगा? एक सौ तैंतालीस छः में। फिर आंतरिक अंकेक्षण, जब संस्था की किसी योग्य पर्सन को संस्था में होने वाले कार्यों की जांच के लिए नियुक्त किया जाए, मतलब कोई आदमी है उसको खुद को ही संस्था की जांच करनी, आंतरिक व्यक्ति है उसको जांच करनी, तो क्या कहलाएगा? आंतरिक अंकेक्षण कहलाएगा, ठीक है। कंपनी एक्ट 2013 की धारा 138 के अंतर्गत ये है। कंपनी एक्ट 2013 की धारा 138 के अंदर ये है। नियुक्ति प्रबंधक द्वारा की जाएगी, वह रिपोर्ट प्रबंधक को देगा। नियुक्ति प्रबंधक को की जाएगी और वह रिपोर्ट किसको देगा? प्रबंधक को देगा, ठीक है, ये कार्य। फिर समय के आधार पर, समय के आधार पर अंकेक्षण कितने प्रकार का होता है? चालू अंकेक्षण होता है, अंतरिम Auditing होती है, वार्षिक Auditing होती है। क्या क्या होता है? चालू अंकेक्षण, अंतरिम अंकेक्षण और, और वार्षिक Auditing. चालू अंकेक्षण क्या होता है? जब संस्था में होने वाले लेन देन ऑब्लिक हिसाब की जांच पूरे वर्ष भर हो तो उसे क्या कहेंगे अपन? चालू अंकेक्षण कहेंगे। क्या कहेंगे? चालू अंकेक्षण, जैसे जनरली बैंक्स में होता है। फिर अंतरिम अंकेक्षण, किसी संस्था ऑब्लिक व्यवसाय की दो वार्षिक साधारण सभा के मध्य की जाने वाली जांच पड़ताल। दो साधारण सभाएं होती है, मीटिंग्स होती है, उसके बीच में जो अंकेक्षण कर रहे हैं उसको बोलेंगे अंतरिम अंकेक्षण। इसका मेन गोल क्या है? अंतरिम लाभांश घोषित करना, यानी बीच में जो एरिया है उसमें कितना लाभ हुआ वो घोषित करना। इसे चालू अंकेक्षण या वार्षिक अंकेक्षण के बीच का अंकेक्षण भी कहते हैं। यह सामयिक अंकेक्षण का पूरक है। सामयिक तो बार बार होता है और ये वर्ष में दो बार होता है। इसकी जांच न ही गहरी होती है न विस्तृत होती है। इसकी जांच न तो गहरी होती है न विस्तृत होती है, ठीक है। फिर वार्षिक अंकेक्षण, Auditing जो किसी संस्था की हिसाब किताब अंतिम खाते बंद होने के बाद की जाए उसे अंतिम अंकेक्षण कहते हैं, है ना। जो हिसाब किताब या अंतिम खाते बंद होने के बाद किया जाए उसको क्या कहेंगे अपन? ये कहेंगे वार्षिक अंकेक्षण कहेंगे, ठीक है। इसको अंतिम अंकेक्षण या चिट्ठा अंकेक्षण भी कहते हैं। ये वित्तीय वर्ष की समाप्ति के बाद होता है। कब होता है ये? वित्तीय वर्ष की समाप्ति के बाद में। फिर कार्य क्षेत्र के आधार पर, कार्य क्षेत्र के आधार पर कौन कौन से होते हैं? पूर्ण अंकेक्षण होता है और कौन सा होता है? आंशिक अंकेक्षण होता है। कौन कौन सा अंकेक्षण होता है? पूर्ण और आंशिक।
देखो, पूर्ण अंकेक्षण क्या होता है? किस संस्था के संपूर्ण लेखों की जांच हो तो उसको पूर्ण कहेंगे, है ना। यदि संस्था में अंतिम खाते हर साल बनाए जाते हैं तो हर साल जांच होगी, हाफ ईयरली बनाए जाते हैं तो हाफ ईयरली जांच होगी, ठीक है। इसकी ज़रूरत कब है पूर्ण जांच की? जब संस्था में आंतरिक प्रणाली सही नहीं हो, इंटरनल सिस्टम सही नहीं हो, या जब व्यवहार संख्या सीमित हो, है ना, जब क्या बोलते हैं लिमिटेड ट्रांजैक्शन है तब इसका किया जाएगा। आंशिक अंकेक्षण, जब संस्था के हिसाब किताब की पूर्ण जांच ना होकर उसके एक जांच, एक हिस्से की जांच हो, है ना, ये जांच समय ऑब्लिक कार्य के पॉइंट ऑफ व्यू से आंशिक हो सकती है, ठीक है, जैसे तीन छः महीने आदि पर। वैधानिक अंकेक्षण में आंशिक जांच नहीं हो सकती। वैधानिक अंकेक्षण जब होता है तो लीगली पूरी जांच होती है, आधी नहीं हो सकती, ठीक है। ये कब होगी? जब आंतरिक नियंत्रण प्रणाली विस्तृत हो। भाई जब अंदर से सब कुछ सही है तो पूरे जांच करने के मतलब ही नहीं है। भाई जब सब कुछ सही है तो थोड़ा थोड़ा देख लो बस, है ना। और जब क्या है, जब ट्रांजैक्शंस बहुत ज़्यादा है तब भी इसका यूज़ होता है। फिर उद्देश्य के आधार पर, उद्देश्य के आधार पर होता है लागत अंकेक्षण, है ना। उद्देश्य के आधार पर क्या होता है? लागत अंकेक्षण। तो लागत अंकेक्षण कौन करेगा? दर्जी। दर्जी यानी एक चार आठ, एक सौ अड़चास में, है ना। कंपनी एक्ट 2013 की धारा एक सौ अड़चास के अकॉर्डिंग उत्पादन, निर्माण, खनन, है ना, आदि में कंपनी का लेखा बुक्स का Audit केंद्र सरकार आदेश दे सकती है। ये लागत अंकेक्षण है, भाई कितना क्या खर्च हुआ, ठीक है। लागत ऑडिटर की नियुक्ति निदेशक मंडल करेगा। कौन करेगा? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स करेंगे। लागत ऑडिटर रिपोर्ट देगा केंद्र सरकार को और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स दोनों को देगा, और इसका जो पारिश्रमिक है वो शेयर होल्डर्स डिसाइड करेंगे, ठीक है। आगे आगे आता है विशेष अंकेक्षण। क्या आता है? विशेष अंकेक्षण। कंपनी एक्ट उन्नीस सौ छप्पन दो सौ पचपन ए के अनुसार सेंट्रल गवर्नमेंट किसी कंपनी को इन कंडीशंस में स्पेशल Audit का आदेश देगी, है ना। जब क्या है, कंपनी के कामकाज में व्यावसायिक सिद्धांतों या परंपराओं का उल्लंघन हो रहा हो, भाई सरकार को लगता है कि उल्लंघन कर रहे हैं, तब दे सकती है। जब कंपनी लो लोन पे करने में नॉट एबल, सक्षम नहीं है, जब कंपनी सक्षम नहीं हो लोन दे चुकाने में, फिर स्पेशल ऑडिटर अपनी रिपोर्ट सेंट्रल गवर्नमेंट को देता है। यदि सेंट्रल गवर्नमेंट चार माह में कोई कार्रवाई न करे तो रिपोर्ट संचालक को सौंप देंगे। जो भी स्पेशल ऑडिटर होगा वो रिपोर्ट कहाँ देगा? सेंट्रल गवर्नमेंट को देगा। अगर सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी कार्रवाई नहीं करती तो चार महीने में किसको सौंप देंगे अपन? संचालक को सौंप देंगे, ठीक है। स्पेशल Audit का जो खर्चा है वो कौन बेयर करेगा? कंपनी खुद बेयर करेगी, ठीक है। चलो फिर है प्रबंध की Auditing. इसमें क्या होता है कि मैनेजर मैनेजर्स के कार्यों का निर्णयों की जांच होती है, है ना। इसमें कंपनी के गोल्स, पॉलिसी, कार्य समीक्षा, सुधार उदाहरण की जांच होती है। फिर औचित्य अंकेक्षण, तो मैनेजर्स द्वारा लिए गए निर्णयों के औचित्य की जांच होती है कि जो डिसीजन लिए गए हैं क्या ये सही है, वैलिड है, नहीं है। यह जांच बुद्धिमानी, निष्ठा, मितव्ययिता के आधार पर होगी, ठीक है। फिर निष्पत्ति या परफॉर्मेंस Audit, इसमें क्या है? इसमें यह जांच की कार्य संपादन गोल्स के अनुरूप है या नहीं।
लागत अनुरूप है या नहीं। इसमें क्या जांच होगी कि कार्य संपादन गोल्स के अनुरूप है या नहीं, है ना। फिर है निपुणता अंकेक्षण। निपुणता अंकेक्षण में क्या है, एफिशिएंसी Audit में क्या है, संस्था की पूर्व योजना में कहाँ तक सक्सेस हुए हैं, व्यवहार के औचित्य की जांच कि भाई जो व्यवहार किया जा रहा है वास्तव में सही है नहीं, उसको कहेंगे अपन एफिशिएंसी Audit. ठीक है। फिर आती है अंकेक्षण योजना। देखो अंकेक्षण करने से पहले जो जो काम, जो जो आप प्लान बनाते हो, जो जो योजना बनाते हो, जो जो कैसे कैसे क्या करना है, कब कब करना है, वो सब क्या है, अंकेक्षण योजना है। तो Auditing स्टार्ट करने से पहले ये बनाई जाती है, योजनाएं तो पहले ही बनेगी। अपने कार्य को व्यवस्थित रूप से करने के लिए योजना बनाते समय Auditing गोल, कार्य क्षेत्र, व्यावसायिक संस्था की जानकारी, Auditing की प्रकृति, समय सीमा को ध्यान में रखा जाता है। किस किस को ध्यान में रखा जाता है? Auditing गोल क्या है, क्या गोल है, कार्य क्षेत्र क्या है, व्यावसायिक संस्था की जानकारी, Auditing की प्रकृति क्या है, समय सीमा आदि को ध्यान में रखा जाता है। फिर है अंकेक्षण कार्यक्रम प्रोग्राम, है ना, अंकेक्षण कार्यक्रम या अंकेक्षण प्रोग्राम। तो पहले योजना होगी, फिर उसके बाद में प्रोग्राम होगा। इसमें क्या होगा, Auditing प्लान के बेस पर अंकेक्षण कार्यक्रम बनाया जाता है। Auditing की योजना है उसके आधार पर क्या बनता है, Auditing कार्यक्रम बनता है। ये निश्चित किया जाता है कि कौन सा कार्य किस पर्सन द्वारा किया जाएगा, वह किस कार्य को कितना समय देना होगा, है ना, कौन सा कार्य किस पर्सन द्वारा किया जाएगा और किसको कितना समय देना होगा, ये डिसाइड किया जाएगा। फिर है अंकेक्षण कार्यक्रम का उद्देश्य। अंतर्राष्ट्रीय अंकेक्षण व्यवहार समिति पर निर्धारित है ये। उद्देश्य क्या क्या है, अंकेक्षण मेथड्स, स्वभाव, समय, ऑब्लिक सीमा तय करना, है ना, ये इसका उद्देश्य है। संपूर्ण कार्य को जोड़ना, कोलैबोरेट करना, संस्था की लेखा प्रणाली, पॉलिसी व आंतरिक निर्णय प्रणाली जानकारी प्राप्त करना, आंतरिक क्या क्या जानकारी है, डिसाइड करना कि इंटरनल कंट्रोल पर कब तक निर्भर रह सकते हैं, ये डिसाइड करना कि इंटरनल कंट्रोल पर हम कब तक निर्भर रह सकते हैं। फिर है अंकेक्षण कार्यक्रम की रचना। तो अंकेक्षण कार्यक्रम की रचना के समय निम्न बातों का ध्यान रखा जाएगा कि जो प्रोग्राम है वो स्पष्ट हो, फ्लेक्सिबल हो, है ना, फ्लेक्सिबल होना चाहिए, विभिन्न पहलुओं और अकॉर्डिंग हो, विभिन्न भागों में बटा हुआ हो। फिर क्या है, अंकेक्षण कार्यक्रम में डेट, साइन, ऑडिटर के संस्था में आने जाने के लिए अलग कॉलम हो, कई सारे काम होंगे। ऑडिटर प्रोग्राम, लेखा प्रपत्रों का न्याय सिद्ध प्रवाह होना चाहिए, है ना, लेखा प्रपत्रों का कैसा प्रवाह होना चाहिए, न्याय सिद्ध प्रवाह होना चाहिए। अंकेक्षण कार्यक्रम अंकेक्षण कार्य क्षेत्र के बाहर नहीं जाना चाहिए, है ना, अंकेक्षण कार्यक्रम अंकेक्षण कार्य क्षेत्र के बाहर नहीं जाना चाहिए, जो कार्य क्षेत्र है उसमें रहना चाहिए। अब लाभ क्या होगा कि हर पर्सन को उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी का पता पड़ जाता है कि मेरा ये काम है, कर्मचारियों में योग्यता के अनुसार कार्य का विभाजन हो जाता है। Auditing कार्य प्रगति की जानकारी मिल जाती है। कार्य में यूनिफॉर्मिटी आ जाती है। कार्य के संपूर्ण जांच व समय की बचत हो जाती है। अंकेक्षण सिद्धांत पालन हो जाता है। कार्य समीक्षा की सुविधा मिल जाती है। तो ये ये लाभ है। कमियां क्या है इसमें? इसमें फ्लेक्सिबिलिटी की कमी है। किसकी कमी है? फ्लेक्सिबिलिटी की। यंत्रवत कार्य, मैकेनिकल जॉब है, बोरिंग सा जॉब है। रचनात्मक चिंतन का भाव है, अपने तरफ से कुछ अपन इनपुट नहीं दे सकते, अपना इनोवेशन नहीं लगा सकते। ऑडिटर के कार्य क्षेत्र का लिमिट में होना, है ना, ऑडिटर के कार्य क्षेत्र का लिमिट में होना। ऑडिटर के अगेंस्ट प्रमाण के रूप में इसको यूज़ करना, है ना। फिर समय व लागत व्यर्थ जाना, तो कई सारी कमियां हैं इसमें, ठीक है। फिर अंकेक्षण की कार्य प्रणाली, अंकेक्षण की कार्य प्रणाली, अंकेक्षण कार्य के लिए ऑडिटर द्वारा यूज विधि, जो जिस विधि का उपयोग किया जाएगा वो अंकेक्षण की कार्य प्रणाली होगी, है ना। कौन कौन सी विधियाँ हैं वो देखो। सबसे पहली विधि है नैतिक जांच, मतलब डेली बेसिस, डेली इंस्पेक्शन। इसमें क्या होगा, दैनिक लेन देन की जांच करता रहेगा डेली के डेली। परीक्षण जांच, इसमें ऑडिटर सभी दस्तावेजों की जांच के स्थान पर कुछ नमूनों की जांच करेगा। जैसे चावल का नमूना ले लिया, देख लिया कैसे चावल है, तो है ना, ये परीक्षण जांच है। फिर गहन जांच, इसमें ऑडिटर हर लेन देन की डिटेल जांच करेगा, ठीक है, ये गहन जांच होगी। फिर अंकेक्षण कार्यपत्र और वर्किंग पेपर, तो Auditing करते समय ऑडिटर द्वारा एकत्र की गई सामग्री, देखो क्या है वर्किंग पेपर, क्या है अंकेक्षण कार्यपत्र, क्या है। Auditing करते समय ऑडिटर द्वारा एकत्र की गई सामग्री, दस्तावेज, ऑडिटर द्वारा लिखी गई निजी टिप्पणी अंकेक्षण कार्यपत्र कहलाती है। क्या कहलाती है? अंकेक्षण कार्यपत्र। भाई जो सामग्री उसके पास दस्तावेज है, वो जो टिप्पणी लिख रहा है, सबका क्या कहलाएगी? अंकेक्षण कार्यपत्र। यह ऑडिटर की निजी संपत्ति है, ऑडिटर इसे एम्प्लॉयर को देने के लिए बाध्य नहीं है। ये किसकी निजी संपत्ति है? ऑडिटर की निजी संपत्ति है ये, और ऑडिटर इसे एम्प्लॉय को देने के लिए बाध्य नहीं है। ऑडिटर वर्किंग पेपर्स के अंकेक्षक का में नियुक्ति पत्र, अंकेक्षक कार्यक्रम, प्रमाणों की सूची, ऑडिटर की नोटबुक, कंपनी से एकत्र दस्तावेज शामिल होते हैं। ये ये चीज़ें इनमें शामिल हैं। फिर इसका उद्देश्य क्या है? देखो, ऑडिट Auditing रिपोर्ट की सत्यता का जांच करना ये उद्देश्य है। Auditing प्रोग्राम में मार्गदर्शक लेना ये उद्देश्य है। अदालती कार्रवाई के समय ऑडिटर की रक्षा करना ये उद्देश्य है। फिर इम्पोर्टेंट क्या देखो, अंकेक्षण कार्य संबंधी पत्र अंकेक्षक की संपत्ति है, है ना। कार्य संबंधी जो पत्र किसकी संपत्ति है? अंकेक्षण की संपत्ति है। अंकेक्षण कार्यपत्र एस दो सौ तीन के आधार पर तैयार होते हैं। किसके आधार पर तैयार होते हैं? तो अंकेक्षण कार्यपत्र वर्किंग पेपर कौन तैयार करेगा? नमो तैयार करेगा, एन एम ओ नमो तैयार करेगा वर्किंग पेपर्स, ठीक है। फिर देखो इंपॉर्टेंट, कंपनी एक 2013 की धारा 128 में ये लिखा गया है कि जो इसकी लेखा पुस्तिका होती है उसको आठ साल तक संभाले रखना ज़रूरी है। फिर ऐसे दो ऐसे तीन सौ है ना, इसमें ऑडिट प्रोग्राम के बारे में बताया गया कि ऑडिट प्रोग्राम क्या होगा, अंकेक्षण से पूर्व होगा।
फिर आ, क्या बोलते हैं, ऐसे 230 ऑडिट वर्किंग पेपर ये उसके दौरान बनाए जाएंगे। वर्किंग पेपर समझ में आ गया ना, कि जो भी दस्तावेज उसके पास है, जो भी वो बना रहा है, कोई फाइल वाइल बना रहा है, कोई नोटबुक है, जैसे ये सामग्री दस्तावेज ऑडिटर द्वारा लिखी निजी टिप्पणी, ये सब ये कहलाएंगे। ऐसे 700 है ना। इसमें क्या है, ऑडिट रिपोर्ट अंकेक्षण के पश्चात, ऑडिट रिपोर्ट, ऑडिट रिपोर्ट दे दी तो क्या मिल जाएगा, किस मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा, किस, ठीक है। तो ये ट्रिक है मेरी, ठीक है। तो ऑडिट प्रोग्राम को मिस किया मैंने, ऑडिट प्रोग्राम को क्या किया, मिस किया, और ऑडिट रिपोर्ट को क्या किया, किस किया, ठीक है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, बुलेट पॉइंट्स है, ये देख लेते हैं। आई सी ए आई की स्थापना कब हुई, 1 जुलाई उन्नीस सौ उनपचास को। आई सी डब्ल्यू आई की उन्नीस सौ उनसठ में, सी ए जी की अठारह सौ अट्ठावन में। अंकेक्षण की परिभाषा किस में है, ऐसे 200 में है। ट्रिक थी ना अपनी, 200 के नोट पर लिखी है, ठीक है। वैधानिक Auditing का प्रावधान कंपनी एक्ट 2013 की जो एक सौ उनचालीस एक सौ उनचास तक उसमें है। कंपनी का कंपनी एक्ट 2013 में है, कोऑपरेटिव समिति 1912 में है, बैंकिंग एक्ट उन्नीस सौ उनपचास में है, बीमा एक्ट 1938 में है। फिर क्या देखो, एक सौ उनचालीस पाँच सरकारी कंपनी के अंकेक्षक की नियुक्ति। तो डंबल उठाने वाले को गवर्नमेंट कंपनी का ऑडिटर नियुक्त कर देंगे, जो डंबल उठाता है उसको गवर्नमेंट कंपनी का ऑडिटर नियुक्त कर देंगे। फिर एक सौ उनचालीस सात कंपनी के फर्स्ट ऑडिटर की नियुक्ति, कंपनी के फर्स्ट ऑडिटर की नियुक्ति, ठीक है, एक सौ उनचालीस सात में। फिर एक सौ तैंतालीस छः में है सरकारी कंपनी का पूरक अंकेक्षण सी ए जी करेगा। कौन करेगा, सी ए जी। मतलब देखो इसमें I love you बोल के क्या करा दिया, अंकेक्षण करा दिया। I love you बोल के क्या करा दिया, अंकेक्षण करा दिया, ठीक है। फिर आंतरिक अंकेक्षण, आंतरिक अंकेक्षण कंपनी एक्ट 2013 की धारा 138 में, मतलब आंतरिक अंकेक्षण तमीज से करना, लागत अंकेक्षण दर्जी करेगा, धारा एक सौ उनचास। अंकेक्षण कार्यपत्र नमो तैयार करेगा 230 है। कंपनी एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग कंपनी लेखा पुस्तक को 8 साल तक, इसमें जो नियम है ना 128, धारा 128 में तानाजी रखेंगे। ऐसे 300 ऑडिट प्रोग्राम को मिस किया, वर्किंग पेपर को नमूने तैयार किया, ऑडिट रिपोर्ट को किस किया, ठीक है। तो ये था हमारा अभी तक ऑडिट का जो परिचय वगैरह है, क्या क्या चीज़ें होती है वो सारा, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।